नमस्कार and I welcome to all of you in global look. दोस्तों रिसेंटली एक आर्टिकल छपा बीबीसी में, जो कि आप लोग यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसमें यह कहा गया था कि construction begins on world's biggest telescope, यानी World Biggest Telescope जो है उसका कंस्ट्रक्शन शुरू होने वाला है। ये जो टेलीस्कोप है इसका नाम रखा गया Square Kilometer Array. ऐसा कहा जा रहा है अभी कि 2028 तक ये पूरा बन के तैयार हो जाएगा। और अगर आप लोग को लग रहा होगा कि 2022 से बनना शुरू होगा, 2028 तक बनेगा, 6 साल लग जाएंगे इस टेलीस्कोप को बनाने में, तो आप लोग को बता दूं कि ये जो टेलीस्कोप है ना, इस पे काम शुरू हो चुका था 30 साल पहले से ही। अब 6 साल फाइनली इसके कंस्ट्रक्शन में सिर्फ लगेगा। यहाँ आप लोग देख सकते हैं लिखा है it's been a 30 year journey, first 10 year जो लग गए इस, इसके आइडिया और कंसेप्ट को डेवलप करने में, और अगले 10 साल लग गए उसके डेवलपमेंट में, और फिर अगले 10 साल लग गए इसका डिजाइन प्रिपेयर करना हो गया या फिर जो साइट थी उसको सिक्योर करना हो गया, ऐसे ही और भी जो काम थे वो करने में। प्रोफेसर Philip Diamond जो कि director general हैं SKAO के, उनने इस चीज के बारे में बताया है। तो बेसिकली ये टेलीस्कोप है क्या, radio telescope क्या होता है और india भी क्या इससे जुड़ा हुआ है, इन सब के बारे में प्लस इससे रिलेटेड और भी बहुत चीजों के बारे में आपको पता लगेगा इस video में। बस आपको एंड तक बने रहना है और अगर video अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है। देखो टेलीस्कोप हम सबको पता है उस डिवाइस को कहते हैं जिसके थ्रू हम लोग दूर की चीजों को आसानी से देख सकते हैं। अब होता क्या है कि हमारी जो स्पेस है ना, उसके जो भी रहस्य हैं उसको सुलझाने के लिए और स्पेस के ऑब्जेक्ट्स को एनालाइज करने के लिए स्पेस टेलीस्कोप बनाया जाता है। और ये जो टेलीस्कोप होता है ये बेसिकली दो टाइप का होता है। सबसे पहले तो ये टेलीस्कोप ऐसा मत समझ लेना आप लोग कि बच्चे जो खेलते हैं दूरबीन जैसा उस टाइप का कुछ होता है। ये एक तरीके से बहुत बड़े लैंड एरिया में बनाया जाता है और इसके जो टाइप्स होते हैं वो भी डिटरमाइन करते हैं कितने बड़े एरिया में इसको बनाया जाएगा। तो सबसे पहला जो टाइप होता है वो होता है ऑप्टिकल टेलीस्कोप और इसके बाद जो दूसरा होता है वो होता है radio telescope. पहले तो कभी भी आप लोग ऑप्टिक्स या फिर ऑप्टिकल इस, इस तरीके के वर्ड देखना तो ये समझ जाना कि लाइट की बात हो रही है यहाँ पर। ऑप्टिकल टेलीस्कोप में क्या होता है कि स्पेस के जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उसकी जो लाइट्स निकल रही हैं, उससे जो लाइट्स निकल रही हैं उसको मिरर के अरेंजमेंट के थ्रू मैग्नीफाइड किया जाता है और फिर उसके इमेज को स्टडी की जाती है। तो इस तरीके से काम करता है ऑप्टिकल टेलीस्कोप। जो दूर के ऑब्जेक्ट है उससे जो लाइट निकल रही है उस, उसको मिरर के अरेंजमेंट के थ्रू मैग्नीफाइड कर देगा और फिर वो इमेज आपको दे देगा। जबकि radio telescope में क्या होता है कि ये ऑब्जेक्ट से जो रेडियो वेव्स निकलते हैं उसको डिटेक्ट करता है और उसके थ्रू फिर ये प्रिसाइज और क्लियर पिक्चर उस ऑब्जेक्ट की बना के आपको दे देता है। तो काम एक ही कर रहे हैं दोनों, लेकिन अलग-अलग बैंड फ्रीक्वेंसी पे कर रहे हैं। आप लोग ने इलेवन ट्वेल्थ या, या फिर स्कूल में किसी और क्लास में वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, एनर्जी इन सब के बारे में पढ़ा होगा। अगर आप लोग को नहीं भी याद तो मैं यहाँ बताऊंगा, don't worry about.
यहाँ स्क्रीन पे देखो आप लोग, ये जो स्प्रिंग जैसा डायग्राम है ना, इसको कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। इसमें जो सबसे ऊपर वाला पॉइंट होता है उसको कहते हैं क्रेस्ट और सबसे नीचे वाला जो पॉइंट होता है इसको कहते हैं ट्रफ। अब दो कॉन्सेक्यूटिव क्रेस्ट के बीच में या फिर दो कॉन्सेक्यूटिव ट्रफ के बीच में जो डिस्टेंस होती है इसको कहते हैं वेवलेंथ। दूसरा टर्म होता है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी क्या होता है कि एक पर्टिकुलर टाइम में, कोई भी टाइम ले लो आप लोग, जैसे कि एक सेकंड हो गया, उसमें कितनी बार ये वेव ऑसिलेट करता है, मतलब कि ये ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है ना ऐसे, तो एक पर्टिकुलर टाइम में कितनी बार ये एक ऑसिलेशन यानी ऊपर से नीचे जाना और फिर ऊपर आ जाना, ये पूरा करता है। नाउ बहुत बेसिक सी बात है, अगर वेवलेंथ ज़्यादा है इसका मतलब क्या है कि फ्रीक्वेंसी कम है। तो कहने का मतलब है कि वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी में इनवर्स रिलेशनशिप होता है। और दूसरा फिर आता है एनर्जी। एनर्जी में क्या होता है कि ऐसे समझो आप लोग कि जिस चीज में हाई एनर्जी होगी ना, उसकी जो वेवलेंथ होगी वो छोटी होगी और फ्रीक्वेंसी उसकी ज्यादा होगी। इसीलिए इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में जो सबसे कम एनर्जी वाला वेव होता है वो होता है रेडियो वेव्स, और इसी वेव्स को डिटेक्ट करती है radio telescope. और जो ऑप्टिकल टेलीस्कोप होता है ना, वो जैसा कि मैंने आपको बताया, ऑप्टिकल का मतलब है लाइट्स और लाइट का मतलब है कि विजिबल रेंज के बाद, तो विजिबल रेंज के बाद ऑप्टिकल टेलीस्कोप काम करता है। ओके, तो इसीलिए होता क्या है कि वो ऑब्जेक्ट स्पेस में जिनकी एनर्जी बहुत कम है और जो बिल्कुल भी लाइट एमिट नहीं कर रही है या फिर लाइट एमिट कर रही है लेकिन डस्ट की वजह से वो लाइट वहीं पर छुप जा रही है, उस चीज को भी डिटेक्ट कर पाता है radio telescope. क्यों? क्योंकि ये रेडियो वेव्स जो होते हैं ये लो एनर्जी से एसोसिएटेड होते हैं और वहीं ऑप्टिकल टेलीस्कोप जो होता है वो हाई एनर्जी से एसोसिएटेड होते हैं, इसलिए वो क्या होते हैं कि सिर्फ चमकदार चीज जो होती है स्पेस में जो ज्यादा लाइट एमिट कर रही हो उसी को डिटेक्ट कर पाती हैं। इसलिए बहुत सी चीज ऑप्टिकल टेलीस्कोप जो होता है, होता है वो डिटेक्ट नहीं कर पाती है। तो इस तरीके से काम करते हैं दोनों और ये डिफरेंस होता है दोनों में। एक और डिफरेंस आपको मैं बताऊं दोनों टेलीस्कोप में, तो होता क्या है कि जो radio telescope होता है ना, ये सिर्फ एक डिश या एक टेलीस्कोप नहीं होता है, बहुत बड़ा सिस्टम होता है जिसमें इस डिश टाइप के स्ट्रक्चर कई ज्यादा लगाए गए होते हैं। और जो ऑप्टिकल टेलीस्कोप होता है इसमें सिंगल यूनिट का ही स्ट्रक्चर होता है पूरा। एरिसीबो टेलीस्कोप जो कि प्यूर्टो रिको में स्थित है, ये एक लौता ऐसा radio telescope है जिसमें सिर्फ सिंगल यूनिट लगा हुआ है। 1963 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था और ये सेकंड लार्जेस्ट radio telescope था वर्ल्ड का, लेकिन दिसंबर 2020 में ये कोलैप्स कर गया किसी वजह से। ओके, तो अब ये जो SKA telescope होने वाला है ना, यानी square kilometer array telescope जो बनने वाला है, ये भी एक radio telescope ही है। इसके बारे में बात की गई है इस न्यूज आर्टिकल में। टोटल 2 बिलियन यूरो का खर्चा आएगा इसे बनाने में। 2 बिलियन यूएस डॉलर नहीं है, 2 बिलियन यूरो है यहाँ पर, याद रखना इस चीज को। और इसकी जो लोकेशन होगी जहां पर इसको लगाया जाएगा वो होगा सदर्न पार्ट ऑफ अफ्रीका में और Australia में। जी हाँ, दो कॉन्टिनेंट में इसको लगाया जाएगा। काफी बड़ा, अब तक का सबसे बड़ा टेलीस्कोप जो है वो होगा ये, और इसीलिए इसको बनाने में छह साल का जो टाइम है वो लगेगा अभी आगे। इसके बाद एक ऑर्गेनाइजेशन SKAO यानी Square Kilometre Array Organisation, जिसका हेडक्वार्टर होगा UK में, उसको स्टेब्लिश किया गया है इसी टेलीस्कोप की देखरेख करने के लिए। ये जो टेलीस्कोप है ये मोस्ट प्रिसाइज टेस्ट करेगा आइंस्टाइन थ्योरी का और एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल ऑब्जेक्ट के बारे में पता करने में हेल्प करेगा साइंटिस्ट की। करेंटली जो मेंबर है इस पूरे प्रोग्राम में वो है South Africa, Australia, UK, ये तीन तो ऑफकोर्स इसमें मेंबर रहेंगे, मैं नाम बता ही चुका हूँ इसका। इसके बाद है China, Italy, Netherland, Portugal and Switzerland. France, Spain, Germany, ये सब भी असेशन पाथ में है, यानी बहुत जल्दी इसके मेंबर बन जाएंगे। और इसके अलावा Canada, India, Sweden, South Korea और जापान, ये वो कंट्रीज है जिसने इंडिकेशन तो दिया है इस ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करने के लिए, लेकिन अभी यहाँ की गवर्नमेंट ने कोई बड़ा स्टेप नहीं लिया है इसकी ओर। इसी साल फरवरी में india और SKAO में तो एक इंटरिम एग्रीमेंट भी साइन कर लिया गया था कि india भी इसमें पार्ट होगा, लेकिन अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से ये चीज़ फाइनलाइज नहीं किया गया है। और जैसा कि मैंने पहले भी आप लोग को बताया कि इस टेलीस्कोप के बनने के बाद साइंटिस्ट कई सवाल जो कि स्पेस से रिलेटेड है उसके जवाब ढूंढ पाएंगे, जैसे कि ग्रेविटेशनल वेव्स कैसे काम करता है, लाइफ साइकिल ऑफ गैलेक्सी कितनी है, इस तरीके के और भी चीज़ों के बारे में साइंटिस्ट को और फिर हम लोग को पता चल पाएगा। नाउ india के जो टेलीस्कोप्स हैं उसके बारे में भी थोड़ा देख लेते हैं। india के कई ऑप्टिकल टेलीस्कोप है, जिसमें से पहला जो है वो है 3.6 देवास्थल ऑप्टिकल टेलीस्कोप। 3.6 यहाँ पर इसके डायमीटर से रिलेटेड है, इसका डायमीटर है 3.6 और आर्यभट्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट ने इसको बनाया है। ये लोकेटेड है नैनीताल में। इसके बाद जो दूसरा है वो है major atmosphere Cherenkov experiment telescope, short में जिसको मेज कहते हैं। ये लोकेटेड है लद्दाख में। ये सबसे ऊंचे हाइट पे लोकेटेड होने वाला टेलीस्कोप है दुनिया का। इसके बाद radio telescope में भी india ने कुछ काम किया है, जैसे कि india का radio telescope है GMRT, जिसका फुल फॉर्म है giant metre wave radio telescope. Pune में ये लोकेटेड है और 45 मीटर डायमीटर के 30 डिश जो है वो मिलके ये टेलीस्कोप बनाते हैं। इसके अलावा कई इंटरनेशनल प्रोजेक्ट में भी india ने पार्टिसिपेट किया है radio telescope से रिलेटेड जो थे, जैसे कि Murchison wide field array telescope, ये Australia में लोकेटेड है और यहीं पर इसी Murchison ऑब्जर्वेटरी में ही SKA को भी लोकेट किया जाएगा Australia में। इसके अलावा radio telescope से रिलेटेड कई फैसिलिटी को india होस्ट भी करता है, जैसे कि ऊटी radio telescope हो गया और फिर गौरी बिदानूर रेडियो ऑब्जर्वेटरी हो गया। तो इस तरीके से काफी स्ट्रॉन्ग ट्रेडिशन है india का radio telescope एरिया में। लेकिन उसके बाद भी अभी जो है कुछ फाइनल स्टेप लिया नहीं गया है गवर्नमेंट की तरफ से इसको ज्वाइन करने के लिए। देखते हैं फ्यूचर में क्या होता है। अभी इस video को हम लोग यहाँ पर करेंगे खत्म। I hope ये video आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.